Hello everyone guys, UPPSC polytechnic lecturer के एग्जामिनेशन जो है 22 तारीख को होने हैं दो पालियों में। जितने भी एस्पिरेंट्स एग्जामिनेशन देने जाने वाले हैं उन सभी के लिए क्या लास्ट मोमेंट टिप्स होगी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। वन बाय वन करके स्टार्ट करते हैं फटाफट। सबसे पहली बात कि जो भी बच्चे एग्जामिनेशन देने जाने वाले हैं उनमें कुछ बच्चों का सेंटर गोरखपुर था, उससे रिलेटेड एक छोटी सी नोटिस आई है, उसको ध्यान से देख लें। जिन बच्चों ने पहले अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करा होगा अभी एडमिट कार्ड को चेक कर लें प्रॉपर तरीके से कि एडमिट कार्ड में जो एग्जामिनेशन सेंटर था कहीं वो चेंज तो नहीं हो गया, क्योंकि यहाँ पे एक नोटिस के माध्यम से इन्होंने बताया, मैं आपको जूम करके दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग दिनांक 22 दिसंबर 2021 को प्रदेश के पांच जनपदों में आयोजित की जा रही उत्तर प्रदेश प्राविधिक शिक्षा अध्यापन सेवा परीक्षा 2021 के संबंध में सूचित किया जाता है कि कुछ पते को चेंज किया गया है। जैसे कि जो आपका एड्रेस था गोरखपुर के ही हैं दोनों पते, गोरखपुर में ही एग्जामिनेशन सेंटर जो था वो परीक्षा केंद्र का पुराना पता था, परीक्षा उपकेंद्र code thirty one oblique zero sixty one Nehru Kanya inter college Bichhiya railway colony. ये इसको चेंज करके परीक्षा उपकेंद्र इकतीस जीरो इकसठ नेहरू कन्या inter college Bichhiya railway colony, संशोधित पता। इसमें मतलब सेंटर तो ऑलमोस्ट वही है, यहाँ पे बस केवल यहाँ पे कूड़ा घाट लिखा हुआ था, इसको हटा दिया, तो ये एक छोटा सा चेंज है। वैसे ही यहाँ पे देखिए इधर वाले में परीक्षा उपकेंद्र इतना लिखा हुआ है, Neena Thapa inter college Gorakhpur cantt Jharna Tola police चौकी, यहाँ पे उसको चेंज करके Neena Thapa inter college Gorakhpur cantt Jharna Tola police चौकी कूड़ा घाट। एक्चुअली क्या किया इन्होंने, इस टर्म को कूड़ा घाट को यहाँ से यहाँ लगाना था, इस पर्टिकुलर एड्रेस में लगाना था, लेकिन इन्होंने क्या किया इस एड्रेस में दे दिया था, उसको थोड़ा सा चेंज किया है। बहुत ज़्यादा इसमें पैनिक वाली बात नहीं है, बहुत ही नॉर्मल सी बात है कि एड्रेस जो था सेंटर का वो पूरी तरीके से एक्यूरेट नहीं था, उसको थोड़ा बहुत चेंज किया उनमें कि बच्चे परेशान होते हैं उसके रिगार्डिंग ये नोटिस निकाली है। और यहाँ पे अनुक्रमांक यानी कि रोल नंबर भी आपका मेंशन किया गया है कि कहाँ से कहाँ तक के रोल नंबर के बच्चों को एडमिट कार्ड में ये चीज़ देखनी है अपने। एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना, लेटेस्ट एडमिट कार्ड में अपडेट भी होगा, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। दूसरी बात कि बाकी बच्चे जो एग्जामिनेशन को देने जाने वाले हैं उन सभी के मन में बार बार क्वेश्चन ये आ रहे हैं कि सर कैलसी ले जानी है, नहीं ले जानी है तो कौन सी कैलसी ले जानी है, कौन कौन सी ब्रांच को ले जानी है। तो एडमिट कार्ड अगर आप डाउनलोड करते हो तो उसमें प्रॉपर तरीके से नोटिफिकेशन दिया है, उस नोटिफिकेशन के बारे में मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ हर चीज़ वन बाय वन, ध्यान से समझिएगा एक एक पॉइंट को। सभी अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर दो फोटो तथा आईडी प्रूफ।
दो फोटो आपको फोटोग्राफ्स लेनी है जो भी आपने यूज़ करना है। उसके साथ साथ आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ में क्या क्या हो सकता है, डीएल हो सकता है, driving licence, passport, PAN card, voter identity card, central oblique state government issued ID card, unique identity card, Aadhaar जैसे कि इसको बोलते हैं हम लोग, ये ले जा सकते हैं। और साथ ही साथ ये चीज़ लिखा हुआ है कि मूल प्रति मतलब ओरिजिनल कॉपी एंड अछाया प्रति यानी कि एक उसकी जेरोक्स कॉपी, जेरोक्स भी आपको लेके जाना है। मांगे जाने पर उन्हें प्रस्तुत करना होना होगा, अनिवार्य है, मतलब ये आपसे मांगा जाता है तो आपको शो करना होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रॉन्ग आंसर के लिए ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव मार्किंग है इसमें, नेगेटिव मार्किंग का प्रोविज़न है इसमें। नेगेटिव मार्किंग कितनी है, वन थर्ड है, एक तिहाई दंड के रूप में काटे जाएंगे गलत आंसर अगर आप टिक करते हो। यदि कोई उम्मीदवार एक से अधिक उत्तर देता है, यानी कि आपने दो आंसर बबल कर दिए, फिल कर दिए, तो इसमें इसका उत्तर गलत माना जाएगा, यानी कि वो रॉन्ग होगा और उस पर आपके मार्क्स भी डिडक्ट होंगे। यदि उम्मीदवार द्वारा कोई प्रश्न पत्र हल प्रश्न हल नहीं किया गया जाता है, अर्थात उम्मीदवार उत्तर नहीं करता है, तो प्रश्नों के लिए कोई अंक नहीं काटा जाएगा। जनरल सभी एग्जामिनेशन में ऐसा ही होता है कि अगर आपने अटेम्प्ट ही नहीं किया तो उसके लिए कोई भी मार्क आपके डिडक्ट नहीं किए जाएंगे, राइट। आगे देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या हैं इसमें। इन सभी पॉइंट्स को बारीकियों से हम समझ लेते हैं क्योंकि आप एडमिट कार्ड में भी पढ़ सकते हो, बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़ते हैं इसको और ऐसे रैंडमली चले जाते हैं, फिर अच्छा ये छूट गया वो छूट गया, बहुत ज़्यादा लाइटली लेते हैं। ध्यान से, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको, आपका ही काम कर रहा हूँ यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से, ध्यान से समझिए। अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वो अपना क्लिपबोर्ड, हार्ड बोर्ड, कार्डबोर्ड जिस पर कुछ लिखा ना हो तथा काली इंक का बाल पॉइंट पेन से साथ लेकर आए। बोल रहे हैं कि एक आपके पास हार्ड बोर्ड लेके जा सकते हो क्योंकि जो बेंच मिलते हैं ना वो बेंच उतने प्रॉपर होते नहीं है गाइस, जब बबल वगैरह फिल करोगे ना तो उसमें प्रॉब्लम होती है, इसलिए बोलते हैं कि हार्ड बोर्ड वगैरह कोई लेके आओ जिसमें प्लेन हो, कुछ लिखा ना हो, और साथ साथ में ब्लैक इंक वाली, काली स्याही वाली बॉल पॉइंट पेन, ठीक है। अभ्यर्थी काली इंक के अतिरिक्त अन्य किसी इंक का प्रयोग कदापि ना करें, ये स्ट्रिक्टली लिखा गया है। ऐसा मत सोचना कि अरे चलो ब्लैक से ब्लू से कर देंगे, क्या फर्क पड़ता है। अभ्यर्थियों को अपने पास अपनी सारणी, टेबल, ग्राफ शीट, मानचित्र आदि रखने का अनुमान नहीं है, मतलब कुछ भी आपको ग्राफ, टेबल, पेजर ये सब अलाउड नहीं है। कैलकुलेटर तथा स्लाइड रूलर आदि का भी प्रयोग अनुमान्य नहीं है, मतलब कैलकुलेटर भी अलाउड नहीं है। लेकिन किंतु सिविल इंजीनियरिंग सेकंड प्रश्न पत्र के अभ्यर्थियों को परीक्षा में केवल नॉन प्रोग्रामेबल साइंटिफिक कैलकुलेटर अनुमान्य होगा। जो भी साइंटिफिक कैलकुलेटर आप लोग कॉलेजेस में यूज़ करते थे, जैसे कि hundred M S, eighty two M S, ठीक है, हंड्रेड एम एस से नीचे वाले, वो सारे के सारे आप ले जा सकते हो, हंड्रेड एम एस को भी ले जा सकते हो क्योंकि नॉन प्रोग्रामेबल है। Nine nine one E S, M S ये सारे प्रोग्रामेबल होते हैं, इनको आप मन ना ले जाइएगा, है ना।
अभ्यर्थी द्वारा कक्ष में किसी भी सामग्री को आपस में आदान प्रदान, ऑब्वियस सी बात है, सोचोगे कि मांग लूँ कैलकुलेटर, तो कैलकुलेटर अब मांगना वगैरह अलाउड नहीं है। बाकी इसमें बताई गई अतिरिक्त लाई गई वस्तुएं जैसे कि नोट, कागज़ वगैरह कुछ भी अगर आपके पास पाया जाता है तो उसके जिम्मेदार आप होंगे और आपको दंड के रूप में एग्जामिनेशन से डिबार्ड कर दिया जाएगा हमेशा के लिए, और एग्जामिनेशन में वहाँ से भी निकाला जा सकता है। बहुत सारे प्रोविज़न हैं। आपके पास वो नोट्स जो भी होंगे, चाहे वो नकल की सामग्री हो या ना हो, पेज वगैरह जो भी होगा निकाल देना उसको, है ना। परीक्षा में नकल करने की कोई भी सामग्री पकड़ी जाती है तो डिबार्ड किया जा सकता है, जो मैंने पॉइंट बताया था। अंतिम आधे घंटे में अभ्यर्थियों को परीक्षा से बाहर जाने की अनुमति नहीं होगी, मतलब एंड होने के आधे घंटे बाद ही आप निकल पाएंगे वहाँ से। अभ्यर्थी प्रश्न पत्र प्राप्त करने के पश्चात यह देख लें कि उस पर क्रमांक पड़ा, अन्यथा पाए जाने के बाद बदल लें। इसी प्रकार क्षतिग्रस्त फटे हुए टूटी, मतलब जो भी आपको पेपर मिलेगा और जो आपको एम आर सीट मिलेगी, जो उस पर क्रमांक होगा उसको मैच करा लेना, देख लेना कहीं फटी वगैरह तो नहीं है, कटा हुआ नहीं है ना, जो भी उसमें प्रॉब्लम होगी उसको तुरंत वहाँ पे चेंज करा लीजिएगा आप लोग एग्जामिनर से बोल के, जो भी वहाँ पे होगा। उत्तर पत्रक में भरी गई सूचनाओं को वाइटनर, ब्लेड आदि बहुत सारे बच्चे करते हैं, जो ये बबल वाले होते हैं ना, इसमें सोचते हैं कि वाइटनर लगा दें, एग्जामिनर्स भी कई बार उसमें साथ दे देते हैं कि अच्छा लाओ मैं सही कर देता हूँ, वो भी क्या करें बेचारे, गलती तो तुमने कर दी। तो आपको ऐसा नहीं करना है, ये कई बार बताया जाता है। ये जो भी रबर और ये वो वाइटनर वगैरह लगा देते हैं, सोचते हैं कि वाइट हो गया, वो स्कैनर उसको चेक करता है, इंटेंसिटी मेज़र करता है, उसकी वजह से आपके उत्तर सही या गलत होते हैं। तो ये चीज़ें आप लोग मत करिएगा कि ब्लेड से खुरचने लगे उसको, वाइटनर लगाने लगे, है ना। तो ये सारे काम आपको नहीं करनी है। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में प्रारंभ होने के एक घंटे पूर्व प्रवेश दिया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा के विलंब तक पंद्रह मिनट तक प्रवेश दिया जाएगा। मतलब एग्जामिनेशन हॉल में आप एक घंटे पहले से एंट्री आपको मिलने लगेगी, और कब तक मिलेगी? एग्जामिनेशन शुरू होने के पश्चात पंद्रह मिनट बाद तक, ये लिखा हुआ है यहाँ पे। अगर किसी स्टूडेंट को देर कभी किसी कारण से हो जाता है तो अगर पंद्रह मिनट तक लेट होते हो तो भी आपको एंट्री लेने का हक है पूरा, वो एडमिट कार्ड के ऑप्शन में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। अभ्यर्थियों द्वारा परीक्षा केंद्र पर फेस मास्क एवं सैनिटाइजर लेकर आना अनिवार्य है। अभ्यर्थी अपने पीने हेतु पानी पारदर्शी बोतल में लेके आए, यानी कि जो भी ड्रिंकिंग वाटर है ले जाना है तो ट्रांसपेरेंट बॉटल में ले जाइए। साथ साथ में face mask and sanitizer, sanitizer ले जाना जरूरी है, फेस मास्क आपको पहन के जाना जरूरी है, राइट। तो ये सारे पॉइंट्स इसमें लिखे हुए हैं जो मैंने आपको बताया, इसका ध्यान दीजिएगा जो भी बच्चे वहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर पे एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं। ऑल द बेस्ट गाइज सभी को, जितने भी बच्चे जा रहे हैं एग्जामिनेशन देने, आशा करता हूँ कि आपका पेपर अच्छा हो, आपने जो मेहनत की है पूरी की पूरी मेहनत आपकी यूटिलाइज हो। जितने भी एस्पिरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं उन सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, अच्छे से एग्जाम देना है, काम रहना है, पूरे के पूरे पेपर को फटाफट करते जाना है, क्वेश्चंस को पहले एक बार रिव्यू कर लेना है, पेज पलट के देख लेना है कि कौन सा पोर्शन कहाँ पे दिया हुआ है, किधर सोम के क्वेश्चंस हैं, किधर सर्वे के क्वेश्चंस हैं। इस तरीके से आप लोग जो भी आपके रिस्पेक्टिव ब्रांचेज हैं उसमें आप लोग अपने पेपर को एक बार रिव्यू करके उसके बाद फटाफट आप क्वेश्चंस के आंसर देना स्टार्ट करेंगे, राइट। कोई भी डाउट होता है कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं, हम सब आपके साथ हैं। और इसके बाद एग्ज़ाम दे के आएंगे, नेक्स्ट डे आपका एग्ज़ाम एनालिसिस हम कराएंगे इसी चैनल पे। साथ ही साथ एक बात और इम्पॉर्टेंट है, जो भी बच्चे अभी एग्जामिनेशन देने जाएंगे, ऑब्वियसली बात है अभी आपके पास एक दिन का टाइम है, ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, अभी आपको 20 तारीख को रात को, 21 तारीख को होपफुली आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो 21 तारीख को जो भी हैं इसके डिस्क्रिप्शन में मैं कुछ लिंक प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, उसमें हिंदी के कुछ क्वेश्चंस हैं और आपके सिविल के कुछ पॉइंट्स हैं, रिव्यू कर लेना, देखते देखते मोबाइल में स्क्रॉल करके देख सकते हो उस लिंक पे क्लिक करके। वो इसी पर्टिकुलर पॉलिटेक्निक लेक्चरर एग्जामिनेशन के हिसाब से ही डिज़ाइन किए गए हैं, तो उनको देख सकते हो एक बार, क्या पता कुछ आपको बेनिफिट मिल जाए उससे, तो ज़रूर एक बार कोशिश करिएगा कि टाइम मिले तो आप देख लें उसे। ठीक है guys, thank you, all the best, अच्छे से एग्जाम देना है, मिलते हैं एग्जामिनेशन के बाद। Thank you so much.